हेलो फ्रेंड्स, मैं sarita dawra। आज मैं आप लोगों को देखिए एक ये सिंगल कलर का पैटर्न सिखाऊंगी। ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। ये इस पैटर्न की राइट साइड और ये इस पैटर्न की बैक साइड। ये आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डालिए, ladies cardigan पे बहुत अच्छा लगेगा और बच्चों के स्वेटर पे भी ये उतना ही अच्छा लगेगा। तो अब मैं इस पैटर्न को बनाना बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर ये पैटर्न अच्छा लगता है तो कमेंट्स करके बताइए और अगर आपको बताने का तरीका अच्छा लगता है तो मेरी वीडियो को मैक्सिमम शेयर और लाइक कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने फंदे डाल लिए। इसके जो फंदे डलेंगे वो थ्री के मल्टीपल प्लस दो फंदे हमें एक्स्ट्रा चाहिए होंगे। तो मैंने यहाँ पे तीन, तीन छः, तीन नौ और दो ग्यारह फंदे डाले हैं। और ये जो पैटर्न है बैक साइड से शुरू होगा और इसमें चार सिलाइयों का पैटर्न है, बाकी तो गैप वाली सिलाइयाँ हैं। तो अब मैं इस पैटर्न को शुरू करती हूँ। तो पहला फंदा बॉर्डर के बाद हम पहले एक सिलाई दे लेंगे, फिर बैक तरफ से इसको शुरू करेंगे। पहला फंदा एज वाला आपकी मर्जी है, बनाइए या उतारिए, मैं बना लेती हूँ। फिर उसके बाद जितने भी फंदे हैं सबको डबल फोल्ड इस तरह से बनाना है। अब लास्ट वाला फंदा हम बना लेंगे। अब ये पैटर्न की सेकंड रो फ्रंट साइड पे आ गए हम। पहला एज वाला फंदा है, आपकी मर्जी है बनाइए या उतारिए। फिर उसके बाद ये जो फंदे हैं तीन फंदे, इनको खोल के और तीन फंदों का एक फंदा करेंगे उल्टा बनाते हुए इस तरह से। फिर से तीन फंदे खोलेंगे और तीन फंदों का एक फंदा बना देंगे उल्टा। तो ये पूरी सिलाई इसी तरह से हमें बनानी है सेकंड रो और लास्ट एज वाला फंदा उल्टा। अब पैटर्न की थर्ड रो बैक साइड। अब यहाँ देखिए फंदे हमारे कम हो गए थे, दूसरी सिलाई में फंदे कम हुए हैं, अब हम इन फंदों को बढ़ाएंगे। वो किस तरह से बढ़ाने हैं ये देखिए। पहला एज वाला फंदा, धागा अपनी तरफ। अब इस एक फंदे के तीन फंदे करेंगे। ये एक, धागा पीछे, दो, धागा आगे और ये तीन। अब इस फंदे को छोड़ देंगे। तो फिर से ये देखिए, एक, हर फंदे पे ऐसे ही करना है हमने, दो, धागा अपनी तरफ, तीन, और फिर से ये वाला एक, दो, तीन। तो दूसरी सिलाई में हमारे फंदे कम हुए और तीसरी सिलाई में हमारे फंदे पूरे हो गए। चौथी सिलाई पैटर्न की, ये पूरी सिलाई सीधी बनाएंगे। तो ये देखिए, ये पैटर्न हमारा रेडी हो गया है। इसके बाद हमारी गैप वाली सिलाइयाँ आ जाएंगी, उल्टी तरफ से उल्टी, सीधी तरफ से सीधी। एक, अब ये दूसरी सिलाई सीधी तरफ से, तीसरी सिलाई फिर से उल्टी तरफ से, चौथी सिलाई। तो मैंने तो चार सिलाइयों का गैप दिया है, आप चाहो तो दो का दे सकते हो या छः का भी दे सकते हो। तो अब हम बैक साइड पे आ गए, तो फिर से वही पैटर्न रिपीट शुरू हो जाएगा। उल्टी सिलाई पे एज वाला फंदा बना लेंगे और बाकी सारे फंदों पे डबल फोल्ड दे के बनाएंगे। तो इस तरह से बनाने के बाद हमारा ये एक देखिए सुंदर सा पैटर्न बन के रेडी हो जाएगा।
I hope आप सब लोगों ने मेरा ये वीडियो एंड तक देखा होगा, उसके लिए thank you.